पब्लिक टीवी आपकी आवाद उत्तरप्रदेश के जन्पद मुरदबाद में दो दिन पहले भाजपा नेता के साथ ब्लॉक प्रमुक पती और समर्थकों के दोरा मारपीट की गई थी जिसका एक वीडियो सोशल मीडिया पर भी खुब वाइरल हुआ है लगातार बढ़ते जा रहे इस मामले में अब एक और नया मोल सामने आ गया है इस मामले में भाजपा के जलात्यक्ष राजपाल चौहा ने हमला करने वालों के खिलाफ कड़ी कारवाई करने की मांग की है साथ ही कहा है कि कुनर की ब्लाग प्रमक और उनके पति का भाजपा से कोई लेना देना नहीं है वो भाजपा के लोग नहीं है हो इस सरम ना घटना है और भार्तियनता पार्ट्डी का जो भी कार्णे करता होता हुआ सो मदब आशार विचार के वड़ा अच्छा होता है और वह ऐसा कोई काम नीगरना चाहता है लेकिन यह जो घटना जिन अंजाम दिया रहे हैं और यह अंजाम तो ऐसे लोग तो आज की तारिक में जेल में जो गुंडे हैं हमारी सरकार जब साही दुबारा सरकार रही है या फिर चले गए बाहर ऊपर चले कि यह गटना बहुत दुखत गटना है और इसके निंदा की जाती है कुरिपृत है हम जो संगठन का देखती था हमारा रहो उसका कोई गाली नीजी कोई लड़के को अगर वो अपनी जान नहीं बचाता जितने लोग थे तो वह समझता है उसकी जान बचनी मुश्किन थी कि शिच्वाइद्ट के लोग है और इनको भी साहथ समझ आना चाहिए कि बीजेबी सरकार में ऐसे लोग खिलाप्व में सरकारवऑ हुनी है कि विलाग प्रमुख की बात ही है विलाग प्रमुख की बना है और समाजमादी के बनने बाद मेरे जानकारी में कहीं भी इसको पार्टम ज्से पृइक नहीं करा है पार्टम से कोई जो जहारा नहीं तरीके से और आपसे कोई राया नहीं गीलिए किस मंध में के लोग नहीं कोई भी घ्राय झिंको किसी को भी हमारे दो आचार विचार जिनके अच्छी होते हैं वह लोग बिल्कुल मेरी परसासन में बात हुई है परसासन कार्रवाई करेगा इसकी अठोर कार्रवाई होगी इवन के मेरी डीम चाहब और एसस्वी साफ सी बात होगी है यह लोग बक्से नहीं जाएंगे बंटी ठाकुर का कहना है कि पुलिस की ओर से आरोपियों पर कोई कारवाई नहीं की जा रही है बलकि उल्टा मेरे ही खिलाफ कारवाई कर मुझे फसाया जा रहा है बंटी का कहना है कि भुलास्टमों के खिलाफ शिकायक कर जाच कराई जा रही है इसकी वज़ा से ही मुझे फसाया जा रहा है पीडित ने कहा है कि मेरे साथ ही मारपीट की गई और मुझ पर ही मुकदमा लिख दिया गया बंटी ने अपनी ही पार्टी की कई नेताओं पर रिस्टचार में लिख्थ होने के भी आरोप लगाए हैं आपको बता दें कि भाजपा के जलादच राजपाल चोहान से हमने इसलिए बात की क्योंकि भाजपा की कई लोगों का कहना था खुंदर की की ब्लॉक प्रमुक और उनके पती भाजपा में शामिल हुए हैं जिसके बाद उन्हें सदसता भी दिलाई गई थी लेकिन राजपाल चोहान ने इन सभी बातों को नकार दिया है उन्होंने कहा है कि भाजपा की ब्लॉक प्रमुक और उनके पती का भाजपा से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि उन्होंने कोई भी सदसता नहीं दिलाई प्रुस्पेंडर सिंग और बंटी ठाकुरों में भाजपा जिला कारवरे करनी स्यज़त से उभारती इंता पायटी का हुआ मोर्चे का मेरा ज्राम बसेरा खास है ठाना कुझर की जिला मुरादवाद का रहने वाला हूँ अच्छे बदाए अभी जो विवाद हुआ था यह विवाद सर वह था मैं अपनी घर से आ रहा था और लालपूर होता हुआ रतन पूर होता हुआ से एक संक्य अधिकारी के पास आ रहा था मुरादवाद उनसे बातला हुई थी बुले बंटी आ जाओ मैं उनसे मिलने के ल बाताहर मानगी फिर जिलाज जी ने भी अपने वाट्सप से लेंशाब को कहा था कि जाच करवाँ इसकी राजपाल चौहां जी ने चक्वाँ ने की ब्लाग की जाच हो रही है विल्याज परमूर बना दी एक तर ब्लाग को तो किस पारटी से हैं ये किसी समाजवादी पा बाच पामे जिलाध व्ही न fic log इनके पस आभाव बनारें इनकी सिपारिश कर रहे हैं जिमानु녀heric मंतरशी, चाङी घुंध्र. किसी की मनदद नहीं करें। मेरे टर्री कुल सकते हैं जो चाहए को तो जो को है, निलखा जाएगा। अच्छा किस तरह का लेंदेन हुआ है कुछ जानकरी में है इनकी छेतर में पता लगता है संब में पता लगता है सबी लोगों कर ये पैसे की लेंदेन करकर इसका बचाव कर रहे है पब्लिक टीवी आपकी आवाद